क्या आपको भी COVID vaccination की second dose का inaccurate certificate रसीव हुआ है यानि कि अगर आपने COVID vaccination की दूसरी dose अभी तक नहीं लगवाई है और आपको एक जो है यहाँ पर certificate आपके mobile नमबर पर रसीव हुआ होगा कि आपको जो है दूसरी dose जो है वो भी लग गई है ऐसे बहुत से cases जो है वो जमकुश्मी में देखने को मिले हैं क्योंकि जहां पर बात करें अब जमकुश्मीर हेल्थ डिपार्टमेंट की तो उनकी तरफ से भी इस पर जो है सफाई दी गई है क्योंकि एक case जो है यह सामने आया था जहां पर डिस्ट्रिक कुपवारा से दो बेनिफिशरी जो है ऐसे थे जिनको यह फेक सर्टिफिकेट्स रिसीव हुए थे यानि कि उन्होंने अभी तक दूसरी डोज जो है कोविड बैक्सिंट की वह नहीं लगवाई थी लेकिन उन्हें जो है एक SMS होता है कि उन्होंने जो है अपनी दूसरी डोज जो है वो 11 सप्टेंबर 2021 को लगवा ली है तो उसक और पूरा किया गया investigation की गई तो उन्होंने यह पाया है कि जो भी workers जो है जो भी employees उस वक्त यह data uploading का काम कर रहे थे उनकी तरव से एक Sudden Increase जो है वो जिस तरह से data uploading में आया है तो उस वज़ह से जो है इस तरह की गलती जो है वह हो गई है और जिन लोगों ने अभी तक सेकं ड्राइब जो है वो चलाई जा रही है और उन लोगों को आइडेंटिफाई किया जा रहा है जिनने जिनको जो है उनके मबाइल लंबर्स पर ये कोविड वैक्सिनेशन की जो है दूसरी डूल का जो उनका वैक्सिनेशन सर्टिफिकेट है ये रेसीव हुआ है और इसी के अगर जिन्होंने कोविट वैक्सिन की दूसरी डोज नहीं लगवाई है और उसके बावजूद भी उनके पास सर्टिफिकेट है अब उन लोगों को डाटा जो है वो भी निकाला जाएगा और जिसके पास भी यह फिक सर्टिफिकेट जो है यानिकि इन एप्रॉप्रियेट स केसिस होंगे जिनको इस तरह से जो है यह जो एक तरह से समस है यह रसीव होगा कि उन्होंने दूसरी डोज जो है वो लगवाली है लेकिन उन्होंने कोई भी दूसरी डोज अभी तक नहीं लगवाई होती है आपको बता दें कि जो जिस इंसिडेंट की मैं बात कर रही हू उसमें दो बेनिफिशरीज जो की ब्लॉक सो गाम डिस्ट्रिक को पवारा के रहने वाले हैं उनको भी ऐसा ही एक SMS रेसीव हुआ कि उन्होंने जो है COVID वैक्सिन की दूसरी डोस जो है वो लगवाली है लेकिन उन्होंने जब डिपार्टमेंट को जो है इसके लिए बताया कि उन्होंने अभी तक दूसरी डोस जो है COVID वैक्सिन की नहीं लगवाई उसके बाद ही जो है किश्मीर हेल्थ डिपार्टमेंट ने इस सब पूरे मुद्ध पर संग्यान लेने की कोशिश की और अब पूरी तरह से वो डाटा जो है निकाला जाएगा कि आखिर किन किन लोग उन्हों को यह फेक सर्टिफिकेट्स जो है रसीब हुए है ताकि उन तमाम लोगों को भी जो है वैक्सिनेट किया जा सके जिनों ने अभी तक वैक्सिनेशन जो है दूसरी डोस की नहीं लिए है और अभी ऑप यह कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कोविड की पहली डोस जो है नहीं लगाई गही है उस पर भी पूर इतना से काम किया जा रहा है क्योंकि जहां पर अब थर्ड प्रोसेस जो है वो शुरू कर दिया है जहां पर 15 से 18 साल की बच्चों की बात करें उनको भी वैक्सिनेशन जो है वो लगाई जा रही है तो इस बिच कोशिश ही है कि जो भी लोग है उन्हें जो है जल से जल्द वैक्सिनेट जो है किया जा सके ताकि उनकी भी इम्मुनिटी जो है स्टॉंग हो सके और कोरोना के इस खत्रे से लड़ने की शमता जो है उनके अंदर हो सके और जिस तरह से अब एक स्पेशल ड्राइब जो है यह चलाई जा रही है और एक तरह से लूपोल भी नजर आता है लेकिन जहांपर दूसरी और हल्द डिपार्टमेंट ने यह साफ भी किया है कि यह अनिटेंशनली जो है यह मिस्टेक हुई है और इस पर आप काम करने की कोशिश जो है वो डिपार्टमेंट पूरी तरह से कर रहा है तो चलिए अ अपडेट में वस इतना ही मुझे दीजी अजाज़त में सकता है